हेलो गाइस, तो चलिए इस वीडियो में जो है हम डिस्कस कर लेते हैं orient electric limited के स्टॉक के बारे में। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है और यहाँ पे आप देख सकते हो आज दिन में स्टॉक में लगभग 5.80%, 6% की भी तेजी यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है। दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन भी प्रेस करिए ताकि ऐसे आने वाले वीडियोस के अपडेट जो है आप तक पहुँचते रहें। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे के साइड में हमने एक जोन ड्रॉ किया है जो कि बहुत ही ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है 215 से लेके 220 का, क्योंकि स्टॉक जो है इसी लेवल पे आने के बाद मल्टीपल टाइम पहले भी यहीं पे सपोर्ट ले लेकर ऊपर की ओर हमें इसमें बाउंस देखने को मिल रहा है। अभी फिर से आप देख सकते हो पिछले ऑलमोस्ट छः दिन की गिरावट के बाद अगेन यहाँ पे सपोर्ट लेके फिर से आज के दिन में शानदार तेजी छः परसेंट की तेजी हमें यहाँ पे स्टॉक में दिखाई दे रही है। तो क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है तो इसीलिए यहाँ से फिर से ऊपर की ओर हमें बाउंस बैक करते हुए दिखाई दे रहा है। पॉसिबिलिटी ज़्यादा रहेगी यहाँ से हमें अपसाइड में तेजी कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। अभी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल की बात करेंगे तो यहाँ पे मैं आपको प्रॉपरली ड्रॉ करके बताना चाहूंगा। ऊपर के साइड में देखिए यहाँ पे 246 से लेके 243 का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल होने वाला है, क्योंकि इसी लेवल पे आने के बाद मल्टीपल टाइम हमें यहीं से इसमें रिजेक्शंस देखने को मिल रहे हैं। तो यहीं पे हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल रहेगा और इसको भी ऊपर की ओर ब्रेकआउट करता है तो फिर नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल 260 से लेके ऑलमोस्ट 262 का होने वाला है। फिलहाल नीचे के साइड में एमएसीडी इंडिकेटर हमने सेट कर लिया है। एमएसीडी इंडिकेटर की बात करेंगे तो यहाँ पे अभी तक तो कोई बुलिश क्रॉसओवर हमें देखने को नहीं मिला है, तो यहाँ पे इसको हम फिलहाल के लिए कोई भी पॉइंट नहीं देख सकते हैं। न्यूट्रल में हम अगर इसको काउंट करेंगे तो चलेगा, लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, पॉसिबिलिटी ज़्यादा ही रहेगी यहाँ से ऊपर की ओर बाउंस देखने को मिल जाए। अगर इन केस यहाँ पे सपोर्ट जोन ब्रेक करता है नीचे की ओर तो यहाँ से गिरावट हमें कंटिन्यू होते हुए भी दिखाई दे सकती है। तो दोस्तों वीडियो जो है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाई गई है, इसमें कोई आपको बाइंग रिकमेंडेशन नहीं है, ताकि आपको लेवल्स कैसे फाइंड आउट किए जाते हैं ये पता चले। और अभी तक आपने डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है अपस्टॉक्स एंजल वन में तो वह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है यहाँ पे अकाउंट ओपनिंग की फ्री लिंक दे दी है, वहाँ से आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।